So hey guys, welcome back to the another episode of Car for Sale, जहां पे आज हम लोग फिर से आ चुके हैं अपना मुंह उठा के हमेशा की तरह car for sale खेलने। जैसे कि आपको याद है कि पिछले एपिसोड में हमने एक कार खरीदी थी, बेची भी थी, पहले खरीदी भी थी, मतलब कार मार्केट में जाके खरीदी थी कार, और मतलब बहुत सारा मुनाफा भी कमाया था पहले, और बेची भी थी कार, खरीदी भी
अरे कहना क्या चाहते हो?
थी, काफ़ी कुछ हुआ था पिछले एपिसोड में। और आज के एपिसोड में गाइज हम लोग देख सकते हैं फाइनली आ चुके हैं अपने शोरूम के अंदर। और देखते हैं भाई साहब, पहले देखो भाई, पहले गंदगी साफ करेंगे भाई, पहले गंदगी साफ करनी जरूरी है भाई। स्वच्छता भारत अभियान है हमारा, मोदी जी कहते हैं
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
स्वच्छता भारत, स्वच्छ रहो इंडिया तभी स्वच्छ बनेगा इंडिया।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
वाह क्या बात है गाइस, इसी बात पे लाइक कर दो सबसे पहले पहले।
कोई सेंस है इस बात की?
और फिर सबसे पहले हम लोग फटाफट खत्म करते हैं ये कचरा वगैरह। और यहाँ पे हमारी जो ब्लैक मर्सिडीज हो सकती थी, लेकिन नहीं है गाइस, नॉर्मल ब्लैक कलर की कार है वो। एक्चुअली मैंने लगा के रखी थी पिछले एपिसोड में और ये बिकी नहीं थी क्योंकि यार इसके छह हज़ार दाम में कोई खरीदता ही नहीं है साला। तो चलो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसका वेट कर रहा था, कुछ लोग आएंगे शायद खरीद भी ले, लेकिन मुझे लगता है कि अभी मैं इसका वेट नहीं करूँगा क्योंकि मुझे एक्चुअली ग्यारह हज़ार मेरे पास पड़े हैं अभी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना नेबर्स में जाके कार खरीदते हैं गाइस, क्योंकि कार खरीदना हमारा काम है और सस्ते में बेच के, सॉरी सस्ते में खरीद के महंगे में बेचना हमारा बहुत बड़ा काम है है और बहुत बड़ा बिजनेस।
कुछ भी।
और ये देखो फॉर्च्यूनर दिख रही है गाइस, ये तो यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो मेरे को यहाँ पे सात हज़ार में बिक खरीद रही है। ओके, मुझे लगता है बार्गेन वाला शुरू करना पड़ेगा। पिछले में मेरे को बार्गेन वाली दिख गई थी एबिलिटी, तो मैं अभी ये कर सकता हूँ स्किल। ओके, यहाँ पे ये मान नहीं रहा है, agree on the price, your offer is low. Okay तो चलो गाइस चार हज़ार एक रुपया बढ़ाते हैं यार, इतना रुपया बढ़ा दिया, चार हज़ार एक रुपया बढ़ा दिया, अब तो मान जा मेरे भाई। यहाँ पे बोल रहा है कि I was expecting better better offer. Okay ठीक है भाई, बेटर ऑफर चार हजार दो रुपये भाई ये ले ले, अब तो मान ले।
अबे
तो गाइस बहुत बड़ा खड़ूस है, मुझे ये बेच नहीं रहा है, तो मुझे लगता है कहीं और जाके ढूंढनी पड़ेगी क्योंकि मुझे सस्ती कार चाहिए। तो गाइस बहुत मशक्कतों के बाद मुझे फाइनली एक सफ़ेद कलर की कार मिल चुकी है और मुझे लगता है कि ये बंदा मुझे बहुत सस्ते में दे सकता है, दो हज़ार आठ सौ तेरह। क्या बात है गाइस, लेकिन तो भी हम लोग बड़े कंजूस हैं। जब से बार्गिन का ऑप्शन आया, बार्गिन करना तो हमारा काम है गाइस,
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?
क्या पता बार्गेन में कम दे दे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने दो हज़ार का ऑफर दे दिया, लेकिन ये बंदा है कि इतना बड़ा, मेरे से भी बड़ा कंजूस निकला ये, तो ये इसमें मान ही नहीं रहा है। तो मैं सोच रहा हूँ पच्चीस सौ में दे देगा ये मेरे को, लेकिन तो भी इसमें भी नहीं दे रहा है। तो मेरे को एक्चुअली इसको इसी प्राइस में खरीदना पड़ा, लेकिन मुझे लगता है कि ये सही भी है, तो भी सस्ती है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं खरीद लेता हूँ। और यहाँ पे मैंने खरीद ली गाइस। और ये देखो गाइस सफ़ेद चमचमाती कार अब ये मेरी हुई। और और एक और कार मैंने अपने शोरूम के लिए खरीदी।
अच्छा।
अब सीधा चलते हैं गाइस अपने शोरूम की तरफ, क्योंकि मुझे दिख रहा है गाइस यहाँ पे देख सकते हो साइड में कस्टमर मेरे शोरूम में आ चुका हूँ, मुझे फटाफट यहाँ से निकलना पड़ेगा, मेरे को कस्टमर मिस नहीं करना, बड़ी मुश्किल से आता है गाइस।
Run.
और बहुत जल्दी जल्दी जा रहा हूँ गाइस, बहुत ही ज़्यादा स्पीड में गया और ए आराम से आराम से आराम से भाई, गाड़ी ना ठुक जाए। अभी गाड़ी बाद में पार्क करेंगे, फिलहाल अभी गाड़ी से निकलते हैं फटाफट। मुझे लगता है बहुत बड़ी डील आ सकती है, पता नहीं कितने कस्टमर होंगे। ओ, ओ भाई साहब, कस्टमर की लाइन लग चुकी है, पक्का कोई ना कोई तो गाड़ी खरीद ली गएगा अब तो। और आंटी जी कितने रुपए में दोगे, जल्दी जल्दी बता दो गाइस फटाफट। यहाँ पे देखते कितने रुपए देगी ये, दो हज़ार। निकल पहली फुर्सत में, गरीब साली पता नहीं कहाँ से आ जाती है। लगता है ये भी, अबे ये क्या बगल वाले घर से उठ के आ गया है क्या कार खरीदने, मन बना कार खरीदने आ गया क्या, पिया हुआ है क्या थोड़ा सा। दो हज़ार नौ सौ, तू भी पहली फुर्सत में निकल, कोई अच्छी डील ही नहीं दे रहा है, इतने सारे कस्टमर है गाइस। अब देखते हैं ये कितना देगा, मतलब पैसे कितने देगा कार के। देखते हैं यहाँ पे इसकी प्राइस जल्दी बता बे साले। तीन हज़ार रुपये। देखो यार मैं तीन हज़ार में नहीं बेच सकता क्योंकि मुझे बहुत महंगा पड़ा है ये, बहुत ज़्यादा, तो मैं इसको तीन हज़ार में तो घंटा ही नहीं बेचूंगा। हाँ आंटी जी दिखाओ,
बहुत तेज हो रहा है।
मेरा मतलब बताओ कितना प्राइस दोगी यहाँ पे। सॉरी <laughs> यहाँ पे एक्चुअली ये भी दो हज़ार में नहीं भाई, पहली फुर्सत में निकलो यार, इतने गरीब गरीब लोग आ जाते हैं कार खरीदने, मुंह उठा के आ जाते हैं, ऐसा है भी नहीं, इतना अच्छा शोरूम है, महंगी महंगी कारें हैं। तो गाइस कोई भी अच्छा कस्टमर नहीं है फिलहाल। मैं अपनी कार को देख लेता हूँ यार, क्योंकि मैंने कार को एक बार भी नहीं देखा है जब से खरीदा है। ओके यहाँ पे डैमेज
ओ चूना लगा दिया।
डैमेज कितना है, अबे तेरी तो गाइस लूट लिया अबे मेरे को। अबे साले गाइस इस उस आदमी ने लूट लिया भाई साहब, दो हज़ार आठ सौ की गाड़ी बेचकर मेरे को पूरा का पूरा लूट लिया, पूरी डैमेज ही है गाड़ी। अब मुझे गाइस लगता है सीधा <laughs> ऑटो रिपेयर में जाना पड़ेगा और गाड़ी को रिपेयर करना पड़ेगा, अलग से खर्चा लेगा, पता नहीं कितना लेगा ये, अलग से लूटेगा। वो आदमी तो लूट के चला गया, उससे तो बदला लेकर रहूंगा गाइस। अब देखते हैं गाइस ये कितने लेगा, I mean पैसे कितने लेगा यहाँ पे, तेरह सौ बीस। भाई साहब ये अलग से लूट गया भाई साहब, तीन पूरे चार हजार का, पूरे चार हजार का चूना लग चुका है गाइस तुम्हारे भाई को। लेकिन कोई बात नहीं, हमने फाइनली एक्चुअली इसको दे दिए पैसे। अब मैं वो रिपेयर कर रहा है और मैं एक्चुअली सोच रहा हूँ कि मेरी ये गाड़ी बिक नहीं रही है तो मुझे सीधा चले जाने चाहिए इसको रिपेयर कराने के लिए। मैंने इसको सेल से हटा के सीधा अब इसको भी रिपेयर पे करूँगा। मुझे लगता है गाइस पैसे खर्च होंगे बहुत सारे, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि गाड़ी बेचनी है गाइस तो मुझे पैसे थोड़े खर्च करने पड़ेंगे पहले, तभी तो मुनाफा आएगा, तभी तो पैसा आएगा। तो अभी इससे भी बात कर लेते हैं भाई, सस्ता लगाना क्योंकि दो गेट ही टूटे हुए हैं भाई आराम से। तो यहाँ पे अभी देखते हैं भाई छः सौ डॉलर भाई लूट, भाई बहुत ज़्यादा लूटा लूटी चल रही है यहाँ पे। और यहाँ पे गाड़ी पहली वाली हमारी रेडी हो चुकी, चमचमाती गाड़ी, हमने इसको पार्क कर दिया है। अब दूसरी वाली गाड़ी को भी लेके आते हैं, लेकिन उससे पहले इसको सेल पे लगा देते हैं, क्या पता उससे पहले वहाँ पे कस्टमर आ जाए तो सही है ना।
मस्त प्लान है।
ना गाइज। तो यहाँ पे हम अपनी इस गाड़ी को इस सेल पे लगा देते हैं फटाफट, चटाचट फटाफट प्रॉफिट कमाना है फटाफट गाइज, अमीर बनना है हमें, भूलना मत, हमारा मकसद है अमीर बनना। हमारे पास एक ब्लैक और वाइट, क्या कॉम्बिनेशन है गाइज, शोरूम के अंदर भी ब्लैक और वाइट दोनों गाड़ी है। यहाँ पे अभी मैं इसको बेचने वाला हूँ बहुत ही ज़्यादा महंगा। यहाँ पे अभी मैं देखता हूँ कितने रुपए बेच सकता हूँ। मैं सोच रहा हूँ आठ हज़ार अस्सी नहीं, आठ हज़ार नहीं यार, आठ हज़ार में नहीं यार, मेरे को लगता है आठ हज़ार नहीं दस हज़ार में, क्योंकि मुझे लगता है बार्गेन वाले कुत्ते हरामी आ जाएंगे वहाँ पे, बोलेंगे कि नहीं नहीं हम तो तीन चार हज़ार में बेचेंगे। इससे अच्छा डायरेक्ट दस हज़ार में लगा देता हूँ, हो सकता है और ज़्यादा बढ़ा दे वो अपना प्राइस। तो फिलहाल मैंने इसको इतने में बेचा है। अब चलते हैं सीधा उस शो अपने रिपेयर वाले में। ब्लैक गाड़ी भी रिपेयर हो चुकी है गाइस हमारी। अभी इसको भी बैठते हैं और सीधा चलते हैं शोरूम के अंदर, वहाँ पे पार्क करते हैं और इसको भी सेल पे लगाते हैं और बेचते हैं। और गाइस मैं कब से देख रहा हूँ कि Car Auction खुल चुका है, लेकिन मैं अभी तक नहीं गया हूँ वहाँ पर, मुझे जाना भी है। पता नहीं ये काम वगैरह कब, एक तो ये कस्टमर आते रहते हैं यहाँ पे। फिलहाल मैं कस्टमर को देखता हूँ यहाँ पे। हाँ जी कितने सब सही है भाई, प्रॉपर सही है, अभी तो सही दाम बोल दे। यहाँ पे कितने तीन हज़ार दो सौ। निकल भाई निकल, तू पहली फुर्सत में निकल, जरूरत नहीं है यहाँ पे शोरूम को देनी यहाँ पे। अभी यहाँ पे मेरे को दूसरी गाड़ी भी सेल पे लगा देनी चाहिए फटाफट। ऑक्शन खुला हुआ है, मुझे फटाफट सेल पे लगा के अब सीधा भागूंगा ऑक्शन की तरफ, क्योंकि मुझे गाड़ी खरीदनी है अच्छी वाली, क्या पता सस्ती में मिल जाए मेरे को। तो फटाफट मैं अभी देखता हूँ पाँच हज़ार में लगूंगा, क्योंकि छः हज़ार मुझे लगता है ज़्यादा पड़ गया था, इसलिए मेरे को लग रहा है कि छः हज़ार की जगह पाँच हज़ार ज़्यादा। एक और कस्टमर आएगा चड्डी पहनते हुए, पता नहीं कितने में बेचेगा, I mean कितने में लेगा, सॉरी बेचेगा नहीं। यहाँ पे कितने में भाई साहब तीन हज़ार दो सौ, नहीं यार मेरे को भाई साहब कम से कम चार हज़ार तो दो, इतना कम नहीं चाहिए। लेकिन तो भी गाइस फाइनली हमारे शोरूम पे आप देख सकते हो दो दो गाड़ी आ चुकी है,
पैसा ही पैसा होगा।
क्योंकि भले ही सस्ती है लेकिन कोई बात नहीं है तो दो गाड़ियाँ, धीरे धीरे चार होगी, दस होगी, पचास होगी, बहुत सारी होगी गाइस। आप बस देखते रहिए। फिलहाल मुझे ऑक्शन की तरफ भागना होगा, क्योंकि मुझे फटाफट ऑक्शन की तरफ जाना है। वहाँ पे देख सकते हो इसमें हमको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑक्शन बगल में ही है। मैं टिकट खरीद लेता हूँ फटाफट। यहाँ पे टिकट खरीदते हैं, लोग बैठे हुए हैं भाई साहब फटाफट। भाई कारें अच्छी हैं, चलो बैठते हैं। कहाँ गए सब लोग? अरे भाई साहब कहाँ गए सब लोग? अबे सब लोग गायब कहाँ हो गए? सब लोग भाग गए क्या? अंधेरा हो गया। एक मिनट, शाम
माँ, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ।
शाम हो गई, रात हो गई, क्या ऑक्शन बंद हो गया क्या? एक मिनट, मैंने अपनी टिकट खरीदी थी। अबे इसने गद्दारी कर दी बे, ऑक्शन वालों ने गद्दारी कर दी। अबे साला मेरा पता नहीं टिकट का पैसा भी लग गया, सब लोग चले भी गए, मेरे पैसे खर्च हो गए साला। वो वो कालिया कोट वाला किधर गया? पहले मुझे उससे बात करनी पड़ेगी। साला टिकट का पैसा ले लेता है फिर साला देता ही नहीं है। एक मिनट, मेरा टिकट का पैसा दे साले।
तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ?
जल्दी से टिकट का, you already have a ticket. अबे टिकट का क्या अचार डालूं, वहां पे डाल दूं तेरे साले। मेरे को ऑक्शन में तो जाने का मौका नहीं मिला। गाइस मेरे साथ बहुत बुरा हो रहा है, मैं बदला लूंगा गाइस इन लोगों
तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
इन लोगों से। सालों ने ऑक्शन बंद कर दिया, टिकट खरीदते ही सब चले गए। तो गाइस आज तुम्हारे भाई को ऑक्शन से निकाल दिया गया है।
साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो।
गया है वो भी टिकट खरीद भी लिया था तो भी निकाल दिया इन लोगों ने। ये लोगों ने तो गद्दारी कर दी गाइस, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग इनसे बदला ज़रूर लेंगे। फिलहाल हम लोग अपने ऑफिस की तरफ चलते हैं और अपने कस्टमर को संभालते हैं। एक दिन पैसा कमाऊंगा इन्हीं कस्टमर को चूना लगा लगा के। अभी फटाफट हम अपने कस्टमर को हैंडल करते हैं फटाफट। बोलिए आंटी जी कितना देगी, I mean कितना पैसा देगी भाई यार। एक तो ये बोलने का एक्सेंट चेंज करना पड़ेगा मेरे को। तीन हज़ार दो सौ गरीब, निकलो यहाँ से फटाफट। तीन हज़ार दो सौ देती है, एक तो पाँच हज़ार की गाड़ी को तीन हज़ार दो सौ में खरीदने की कोशिश करती है। अब देखते हैं इसको, ये पता नहीं यार, इनको देखकर ही ऐसा लगता है कि ये फुटपाथ से उठ के जस्ट अभी अभी आए हैं कार खरीदने। इसको देखकर ही लगता है, इसका फटीचर मुंह देखकर लगता है कि ये पैसे नहीं देगी, निकल पहली फुर्सत में, पता नहीं कहाँ से आ जाती है। तो गाइस अभी रात हो चुकी है और मुझे नहीं लगता अभी कोई कस्टमर आएगा। और अभी देखो गाइस तुम्हारे भाई की बहुत बेइज्जती हो चुकी है, Car Auction से निकाला गया मुझे, लेकिन
गजब बेइज्जती है।
कोई बात नहीं, हम लोग फिर से आएंगे कल। और आज का एपिसोड हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। हमने अपनी पहली दो कारें एक साथ खरीद ली, अपने शोरूम में रख दी है। अब देखते हैं कि क्या ये बिकेगी कि नहीं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कैसी लगी वीडियो।
इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।
चलिए अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा, सायोनारा।